नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ anshika. आज सवाल G20 के दौरान ड्रैगन की अजीबो-गरीब हरकतों पर सुलगाएंगे। चीनी प्रतिनिधि भारत अपने साथ 20 रहस्यमयी bags क्यों लेकर आए थे वो बताएंगे। चीन हमेशा ही अपनी हरकतों की वजह से शक के दायरे में रहता है। भारत की छवि खराब करने के लिए चीन कोई ना कोई चालबाजी करता है। ऐसे ही G20 में भी चीनी प्रतिनिधि की हरकतें शक के घेरे में तब आ गई जब बिना जांच करवाए चीनी प्रतिनिधि मंडल अपने साथ 20 रहस्यमयी और अजीब bags ले जाने पर अड़ गया था, जिसकी वजह से भारत की सुरक्षा एजेंसियां सतर्क हो गई। ऐसे में चीन की इन हरकतों पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं। चीनी प्रतिनिधि भारत क्यों लाया था 20 संदिग्ध bag? 20 रहस्यमयी bag का क्या है सीक्रेट? क्या जासूसी के मकसद से भारत आया था चीन? क्या चीन कर रहा था पीएम मोदी पर हमले की साजिश? ये सवाल इसीलिए सुलग रहे हैं क्योंकि 7 सितंबर 2023 को जिस वक्त G20 सम्मेलन से पहले भारत के अधिकारी घोषणा पत्र पर सहमति बनवाने की जद्दोजहद कर रहे थे, इसी बीच एक 5 स्टार होटल में अजीब ड्रामा देखने को मिला। अपनी हरकतों की वजह से तो चीन हमेशा ही शक के घेरे में रहता है, लेकिन G20 सम्मेलन में हिस्सा लेने आए चीन के प्रतिनिधि मंडल ने भी कुछ ऐसी हरकत की जिसकी वजह से भारत की सुरक्षा एजेंसियों की आंखें तेज और कान खड़े हो गए। दरअसल चीनी टीम के सदस्य अपने साथ एक अजीब तरह के bag लेकर आए थे। इसका आकार प्रकार भी आम सूटकेस की तरह नहीं था। टीम Taj Palace में रुकी हुई थी और चीनी दल का नेतृत्व एक महिला अधिकारी कर रही थी। इस दल में दिल्ली स्थित चीनी दूतावास के भी 2-3 अधिकारी शामिल थे। हालांकि राजनयिक प्रोटोकॉल के चलते सुरक्षा कर्मियों ने bag को अंदर ले जाने की अनुमति दे दी, जिसके बाद कमरे में पहुंचते ही एक स्टाफ मेंबर ने bag में कुछ संदिग्ध उपकरण होने की सूचना दी। इसे लेकर स्टाफ के सीनियर कर्मचारियों को अलर्ट कर दिया गया। इसके बाद स्टाफ मेंबर्स के बीच तुरंत राय मशवरा हुआ और bag को स्कैनर के जरिए चेक करने के लिए कहा गया। जैसे ही bags को चेक करने की बात आई तो चीनी टीम हड़बड़ा गई। security मेंबर्स की ओर से उन्हें समझाने की कोशिश की गई कि ये जरूरी जांच है। इसके बावजूद चीनी अधिकारी bag की जांच कराने से मना करता रहा, खास तौर से bag में रखे सामान की।
एक तरफ सुरक्षा एजेंसियां इस बात को लेकर अड़ गई तो दूसरी तरफ चीनी सदस्य आनाकानी करने लगे। इसको लेकर काफी बहस चली। लाख कहने के बाद भी चीनी सदस्य जांच के लिए राजी नहीं हुए। G20 सम्मेलन के लिए इससे पहले जो भी प्रतिनिधि आए थे उन्हें भी जरूरी चेकिंग से गुजरना पड़ा था, लेकिन संदिग्ध bag लेकर आया चीनी व्यक्ति लगातार इससे इनकार करता रहा, जिससे सुरक्षा कर्मियों को दाल में कुछ काला लगने लगा। जांच कर्मचारियों का शक उस वक्त और भी ज्यादा बढ़ गया जब उन्हें पता चला कि चीनी प्रतिनिधि ने अलग और प्राइवेट इंटरनेट कनेक्शन की मांग की, लेकिन होटल स्टाफ की ओर से उनकी इस मांग को अस्वीकार कर दिया गया। हालांकि सवाल उठने लगा कि आखिर चीनी प्रतिनिधि को अलग इंटरनेट कनेक्शन की क्या जरूरत थी? क्या चीन भारत जासूसी के मकसद से आया था या फिर चीन भारत में पीएम मोदी से संबंधित किसी बड़ी साजिश को अंजाम देने के लिए G20 में शामिल होने आया था? संदिग्ध बैगों के इस पूरे मामले को लेकर करीब 12 घंटे तक हंगामा होता रहा और दोनों पक्षों की ओर से खूब बहसबाजी हुई, लेकिन चीनी स्टाफ सुरक्षा संबंधी चिंताओं को सुनने को तैयार ही नहीं था। पुलिस अधिकारियों ने भी चीनी प्रतिनिधि को समझाने की कोशिश की। कई घंटों के विवाद के बाद चीनी दल संदिग्ध bag अपने देश के दूतावास ले जाने पर सहमत हुआ था। इस तरह ये समस्या हल हो गई। हालांकि विवाद के दौरान भारतीय एजेंसियों की लगातार नजर होटल के छठे फ्लोर पर स्थित उस कमरे पर बनी हुई थी जिसमें ये bag रखे गए थे। तीन सदस्यीय सुरक्षा दल को करीब 12 घंटे तक कमरे के बाहर पहरा देना पड़ा, जब तक कि एक चीनी सुरक्षा अधिकारी वापस नहीं लौटा, क्योंकि उसने इस संदिग्ध सामान को दूतावास भेजने की बात कही थी। फिर जब ये bag दूतावास ले जाए जा रहे थे तो एक विशेष एस्कॉर्ट टीम साथ भेजी गई ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि बैग्स दूतावास की जगह किसी और जगह ना ले जाए जा सके। इन बैग्स में किस तरह के उपकरण थे ये साफ नहीं है। रिपोर्ट्स के अनुसार इन संदिग्ध उपकरणों की पहचान के प्रयास अब भी किए जा रहे हैं। खुफिया अधिकारी इस बात की जांच कर रहे हैं कि क्या ये उपकरण ऑफ the air type के surveillance और जैमर थे। एक चीनी इलेक्ट्रॉनिक कंपनी सिग इन सिग्नल इंटेलिजेंस की जानकारी जुटाने वाले उपकरणों की सप्लाई करने को लेकर दुनिया भर में जानी जाती है। इसके अलावा G20 के लिए चीनी दल का विशेष विमान की जगह चार्टर्ड प्लेन से आना भी भारतीय एजेंसियों के लिए चौंकाने वाला था। चीन के राष्ट्रपति शिखर सम्मेलन में शामिल नहीं हुए थे। उनकी जगह प्रधानमंत्री ली कियांग अपने देश के प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व कर रहे थे।
चीनी दल के इस रहस्यमयी bag को लेकर शक इसीलिए भी जताया जा रहा था क्योंकि Taj Palace Hotel में ही ब्राजील के राष्ट्रपति ठहरे हुए थे। G20 के अगले शिखर सम्मेलन की मेजबानी ब्राजील ही करेगा। Taj Palace Hotel के पास ही आईटीसी मौर्य होटल भी है। इसमें अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन सहित कई अन्य देशों के प्रमुख ठहरे हुए थे। वहीं संदेह ये भी है कि अगर चीनी प्रतिनिधियों के bag में कुछ गलत नहीं था तो फिर उसे स्कैन करने क्यों नहीं दिया गया? तब चीनी स्टाफ क्यों हड़बड़ा गया? जासूसी के एंगल को देखते हुए भी चीन की इस हरकत पर शक जताया जा रहा है, क्योंकि चीन ने अमेरिका से लेकर यूरोप तक जासूसी के लिए खूबसूरत लड़कियों से लेकर अकूत पैसे का इस्तेमाल किया है। ब्रिटेन की खुफिया एजेंसी ने तो अभी कुछ दिन पहले ही चीन को इस मामले में चेतावनी भी दी है। ड्रैगन जासूसी के लिए खूबसूरत लड़कियों का करता है इस्तेमाल। एक रिपोर्ट के मुताबिक चीनी एजेंट खूबसूरत लड़कियों से लेकर पैसे का इस्तेमाल अमेरिका और ब्रिटेन के अधिकारियों को फंसाने के लिए कर रहे हैं। एक संदिग्ध चीनी एजेंट को तो ब्रिटेन की संसद में पकड़ा गया है। इससे पहले ब्रितानी खुफिया एजेंसी एम आई पांच के प्रमुखों ने चेतावनी दी थी कि चीन चर्चित नेताओं को प्रभावित करने और पश्चिमी देशों के गोपनीय दस्तावेजों को चुराने के लिए बहुत बड़े पैमाने पर अभियान चला रहा है। बताया जा रहा है कि ब्रिटिश संसद में ये संदिग्ध चीनी जासूस एक शोधकर्ता के रूप में काम करता था। ब्रिटेन की संसद में चीन का जासूस मिलने से हड़कंप। माना जा रहा है कि इस शोधकर्ता का ब्रिटेन के कई सांसदों के साथ संबंध था और गोपनीय सूचनाएं भी थीं। उसने कई गोपनीय सूचनाओं तक अपनी पहुंच बना ली थी और ये ब्रिटिश संसद में अब तक का सबसे बड़ा जासूसी खुलासा है। विशेषज्ञों ने कई बार चेतावनी दी है कि चीन के जासूस ब्रिटेन में बहुत बड़े पैमाने पर सक्रिय हैं और उन्हें डर है कि ये गिरफ्तारी समुद्र में एक बंदूक के समान हो सकती है। विशेषज्ञों ने कई बार चेतावनी दी है कि चीन के जासूस ब्रिटेन में बहुत बड़े पैमाने पर सक्रिय हैं और उन्हें डर है कि ये गिरफ्तारी समुद्र में एक बूंद के समान हो सकती है। कई देशों में सीक्रेट पुलिस स्टेशन चला रहा है चीन। इससे पहले खुलासा हुआ था कि चीन दुनिया के कई देशों में सीक्रेट पुलिस स्टेशन चला रहा है। चीन के इस जासूसी के खुलासे के बाद ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने इस पूरे मामले को चीन के प्रधानमंत्री ली कियांग से G20 सम्मेलन में उठाया था। उन्होंने ब्रिटेन के संसदीय लोकतंत्र में चीन के हस्तक्षेप पर गहरी चिंता जताई। एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन के जासूस साल 2018 से ही ब्रिटेन और अमेरिका में बड़े पैमाने पर सक्रिय हैं। इससे पहले अमेरिका की एक अदालत ने चीन के जासूस शू यानजून को 20 साल की सजा सुनाई थी। वो व्यापार से जुड़े सीक्रेट को चोरी कर रहा था।
चीन की जासूस करती है हनी ट्रैप। चीन के बारे में कहा जाता है कि वो पूरी दुनिया में एक हनी ट्रैप का नेटवर्क चला रहा है, ताकि ब्रिटेन और अमेरिका के अधिकारियों को खूबसूरत लड़कियों के जरिए फंसाया जा सके। ये चीनी विष कन्याएं लिंक्डइन और Facebook के जरिए अपने शिकार से संपर्क करती है और उन्हें लालच देकर फंसा लेती है। इसके बाद वो अपने शिकार के साथ रात बिताती हैं और अश्लील तस्वीरें ले लेती हैं। वो इसका इस्तेमाल कम्युनिस्ट पार्टी के जरूरी सूचनाएं हासिल करने के लिए करती है। वो हर उस व्यक्ति का शिकार करती है जिनसे उन्हें जरूरी सूचना मिल सके। यही नहीं, ब्रिटेन के अधिकारी जब चीन जाते हैं तो वहां भी चीनी जासूसों ने उन्हें यौन संबंध बनाने का ऑफर दिया था। ब्रिटेन के कई अधिकारियों ने माना है कि वो चीनी जासूसों के साथ रात बिता चुके हैं। साल 2020 में खुलासा हुआ था कि अमेरिकी संसद के सदस्य इरिक स्वालवेल का चीनी जासूस क्रिस्टिन फांग के साथ रिश्ता था। चीन कई मौकों पर जासूसी करते रंगे हाथों पकड़ा गया है और इस बार भी जो 20 रहस्यमयी बैग चीन अपने साथ भारत लाया था, उसे लेकर भले ही कोई खास जानकारी एजेंसियों के हाथ ना लगी हो, लेकिन मोटा-मोटी यही अंदाजा लगाया जा रहा है कि इसमें मौजूद उपकरण काफी खतरनाक हो सकते हैं और इसके पीछे का उद्देश्य या तो पीएम मोदी के खिलाफ बड़ी साजिश रचने का था या फिर चालाकी से भारत की जासूसी करने, जिससे चीन भारत की ओर से बार-बार हुई अपनी बेइज्जती का बदला ले सके। सुलगता सवाल में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।